Polytechnic Guru में आप सभी स्टूडेंट का स्वागत है। जो भी बच्चे फर्स्ट सेमेस्टर के हैं वो technical point Kadrabad Darbhanga coaching में पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर का क्लास करना चाहते हैं तो आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कांटेक्ट नंबर है double eight seven three three eight double two seven four. मैं जितेंद्र सर, आज मैं आप लोग के बीच लेकर आया हूँ compound microscope. आज मैं पढ़ाना आप लोग को पढ़ाऊंगा compound microscope. Compound microscope होता क्या है सबसे पहले हम लोग देखेंगे। तो देखिए, जिस माइक्रोस्कोप में एक से अधिक लेंस का यूज किया जाता है उसको हम लोग compound microscope कहते हैं। compound microscope में जनरली जो है वो दो लेंस शामिल करता है, दो लेंस कंटेन करता है। पहला लेंस जो है वो आपका ऑब्जेक्टिव लेंस है, ठीक है, ये आपका ऑब्जेक्टिव लेंस है। चूंकि ये ऑब्जेक्ट के करीब में रहता है इसलिए इस लेंस का नाम हम लोग ऑब्जेक्टिव लेंस देते हैं, ठीक है। इसके निकट में ऑब्जेक्ट रखता है। ऑब्जेक्ट जो है ऑब्जेक्टिव लेंस, लेंस से के ऑब्जेक्टिव लेंस का जो फोकस होगा उसके फोकस से थोड़ा ही दूरी पे ऑब्जेक्ट रखा जाता है ताकि इसके द्वारा जो इमेज बनेगा वो रियल इमेज बने और मैग्नीफाइड इमेज बने, ठीक है। और जो आपका सेकंड लेंस है ये आपका आईपीस लेंस है, इसको हम लोग ऑकुलर लेंस भी कहते हैं, और ये आपका एक कन्वेक्स लेंस होता है। यहाँ पे ये आईपीस लेंस जो है ये ऑब्जेक्टिव लेंस से थोड़ा बड़ा होता है साइज में, यानी ऑब्जेक्टिव लेंस का जो साइज है वो छोटा होता है as compare to eyepiece lens. Objective lens के सामने में हम लोग क्या कर रहे हैं, एक ऑब्जेक्ट को रख रहे हैं। तो एक ऑब्जेक्ट रख रहे हैं ऑब्जेक्टिव लेंस के फोकस के पास, तो इससे होकर के इस ऑब्जेक्ट ए बी से जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में रेज जाएगा वो फोकस से होकर पास करेगा, और इस ऑप्टिकल सेंटर से एक रेज जाएगा जो डायरेक्ट सीधा ऑप्टिकल सेंटर से पास कर, कर जाएगा रिफ्रैक्शन के बाद भी, और जहां पे ये कट करेगा वो रियल में कट कर रहा है, इसलिए इसके द्वारा जो इमेज फॉर्म होगा ऑब्जेक्टिव लेंस से वो एक रियल इमेज होगा। हमने ऑब्जेक्ट लिया ए बी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल एक लाइन एक रेज गया जो फोकस से होके पास कर गया, एक इस ऑब्जेक्टिव लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से रेज लेके गए, दोनों जहां पे कट किया वहां पे इसका इमेज बना ए डैश बी डैश। ये इमेज रियल होते हैं, इन्वर्टेड होते हैं, और ये इमेज जो है वो आईपीस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करते हैं। आपका आईपीस लेंस जो है वो इमेज के बहुत ही करीब में रखा जाता है ताकि ये इमेज जो है इस ऑब्जेक्टिव लेंस, सॉरी ये आईपीस लेंस और इसके आईपीस लेंस का जो फोकस है उसके बीच में ऑब्जेक्ट का काम करे ए डैश बी डैश।
तो ये जो है ए डैश बी डैश ये रियल इमेज है, ताकि ये रियल इमेज जो है ये ऑब्जेक्ट का काम करेगा आईपीस लेंस के लिए। आईपीस लेंस इस इमेज के बहुत करीब रखा जाता है ताकि जो ये इमेज बना है ये आईपीस लेंस और इसके फोकस के बीच में पड़े, ठीक है। अब ये ऑब्जेक्ट, ये क्या आईपीस लेंस फिर इसको क्या करेगा, मैग्नीफाई करेगा। देखिए कैसे मैग्नीफाई करेगा। तो हम लोग क्या काम कर रहे हैं, यहां से एक पैरेलल रेज हो लेके जाएंगे ऑब्जेक्ट से, तो ये क्या करेगा, जो आईपीस लेंस का फोकस है उससे के पास करेगा। एक इसके ऑप्टिकल सेंटर से एक रेज ले के जाएंगे, दोनों देखिए आगे जाके कट नहीं रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों रेज को पीछे की ओर बढ़ाएंगे, दोनों रेज को पीछे, चूंकि यहाँ पे मेरा कोई, कोई आदमी होगा जो देखने का काम देखेगा, तो इसको हम क्या काम करेंगे, पीछे की ओर बढ़ाते हैं ताकि हमारे आंखों तक जो इमेज बने वो एक इमेज देखिए वर्चुअल इमेज बनेगा। चूंकि यहाँ पे रेज एक दूसरे को कट रियल में नहीं किया था, लेकिन हम पीछे की ओर बढ़ाएं तो ये कट कर रहा है, तो इसलिए इसके द्वारा जो इमेज बन रहा है वो वर्चुअल इमेज बन रहा है। और इस इमेज का नाम हम लोग देते हैं A double dash B double dash, और ये आपका एक फाइनल इमेज बन के तैयार होता है जो ऑब्जेक्ट से काफ़ी ज़्यादा मैग्नीफाइड होता है। देखिए ऑब्जेक्टिव लेंस भी मैग्नीफाई किया, थोड़ा बड़ा दिया, और जो आपका आईपीस लेंस है ये और ज़्यादा बड़ा कर दिया इमेज को, A double dash B double double dash बना। कितना बड़ा करेगा तो वो मैग्नीफिकेशन देखते हैं। मैग्नीफिकेशन होता ही क्या है, मैग्नीफिकेशन क्या बताता है, मैग्नीफिकेशन यही बताता है ना जो ऑब्जेक्ट के कंपेयर में इमेज कितना बड़ा है, यानी इमेज का लेंथ बट्टा ऑब्जेक्ट का length, that is called magnification. तो आपका इमेज का लेंथ यहाँ पे क्या है, A double dash B double dash, और आपका ऑब्जेक्ट क्या है, ए बी। तो आपका मैग्नीफिकेशन क्या हो जाएगा, A double dash B double dash बट्टा ए बी, ये आपका मैग्नीफिकेशन कहलाएगा। इसको हम लोग सिंपल मैग्नीफिकेशन भी कहते हैं। इससे पता चलेगा ऑब्जेक्ट के कंपेयर में इमेज कितना बड़ा बना है। अब देखिए हम लोग देखते हैं एंगुलर मैग्नीफिकेशन देखेंगे। एंगुलर मैग्नीफिकेशन होता क्या है, तो सबसे पहले देखिए आंख के दो-, आ, आंख पे जो ऑब्जेक्ट है उसके द्वारा जो एंगल बन रहा है उसको हम मान लेते हैं बीटा, यहाँ पे मान लेंगे। तो एंगुलर मैग्नीफिकेशन जो होता है वो आंख के द्वारा, सॉरी आंख पे इमेज के द्वारा कितना एंगल बना, और जब ऑब्जेक्ट को हम इमेज के पास लेके आएंगे तो वो आंख पे कितना एंगल बना रहा है, इस दोनों का जो रेशियो होता है उसको हम लोग एंगुलर मैग्नीफिकेशन कहते हैं।
तो हम मान ले रहे हैं जो आपका देख रहे हैं जो ऑब्जेक्ट आपका इमेज बना है A double dash B double dash, वो हमारी आंख पे एक एंगल बना रहा है जिसका हम नाम लिए हैं बीटा। अब इस ऑब्जेक्ट ए बी को A double dash B double dash के पास हम लेके आ रहे हैं और इसके द्वारा जो इमेज बनेगा सेम जितना ए बी ऑब्जेक्ट का हाइट है उतना ही हाइट यहाँ पे भी लेना है ए डबल डैश के पास, और यहाँ इसके द्वारा जो एंगल बनेगा हमारी आंखों पे उसका हम नाम लेते हैं अल्फा। ठीक है, तो आपका इस तरह से जो एंगुलर मैग्निफिकेशन होगा वो क्या बनेगा, बीटा अपॉन अल्फा। ठीक है, एंगुलर मैग्निफिकेशन जो आपका होगा वो बीटा अपॉन अल्फा। और यदि बीटा और अल्फा का वैल्यू काफ़ी स्मॉल हो कैलकुलेशन के दौरान, तो बीटा जो होता है वो टेंजेंट ऑफ बीटा के बराबर होता है और अल्फा जो होता है टेंजेंट ऑफ अल्फा के बराबर होता है। यानी बीटा को हम लोग टेन बीटा लिख सकते हैं और अल्फा को टेन अल्फा लिख सकते हैं, यदि बीटा और अल्फा का वैल्यू स्मॉल हो तो। ठीक है, इसको हम लोग tan beta upon tan alpha लिख सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग लिख देते हैं इसको टेन अल्फा, अल्फा के जगह पे। अब यहां से देखिए इस फिगर में आप देखिए तो टेन बीटा का वैल्यू क्या होगा, टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर क्या है यहाँ पे इस ट्रायंगल में देखिए तो A double dash B double dash और बेस आपका क्या हो जाएगा, जो आपका डी है वो आपका बेस बन जाएगा, उसको हम एक्स मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा A double dash B double dash upon X, X मान लिए डी का लेंथ, और ये नीचे में हो जाएगा टेन अल्फा। उसमें देखिए क्या होगा, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट कितना है ए बी, जितना ऑब्जेक्ट का हाइट है वही ना होगा भाई, ऑब्जेक्ट को हम लाए हैं इमेज के पास ना, तो ऑब्जेक्ट का हाइट ए बी है, तो ए बी अब बट्टा एक्स हो जाएगा और एक्स एक्स कट जाएगा। देखिए शेप आ गया। इसका मतलब जो सिंपल मैग्निफिकेशन है वही आपका एंगुलर मैग्निफिकेशन भी आ रहा है। यानी एक compound microscope के लिए जो सिंपल मैग्निफिकेशन है वही उसका एंगुलर मैग्निफिकेशन भी होता है। अब हम लोग देखते हैं एम बराबर हम लोग जानते क्या है, हम लोग मैग्निफिकेशन क्या जानते हैं, मैग्निफिकेशन को एम से डिनोट करते हैं। ऑब्जेक्ट, अ, इमेज कितना है और ऑब्जेक्ट कितना है, A double dash B double dash बट्टा ए बी। लेकिन हम लोग क्या काम कर रहे हैं, इसके इसमें थोड़ा चेंज करते हैं, इसको लिखते हैं ए डबल डैश बट्टा B double, A double dash B double dash बट्टा A dash B dash into A dash B dash बट्टा A B. A double dash B, A dash B dash को हम लोग काट देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों को अलग अलग हम लोग कर सकते हैं। तो देखिए A double dash B double dash बट्टा A dash B dash, A double dash B double dash क्या है आपका, जो आपका आईपीस लेंस है उसका इमेज है, और ए डैश बी डैश क्या है, ऑब्जेक्ट, जो आपका आईपीस लेंस है उसके लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। तो भाई इमेज और बट्टा ऑब्जेक्ट क्या कहलाएगा, मैग्निफिकेशन। तो A double dash B double dash बट्टा ए डैश बी डैश क्या हो जाएगा, आईपीस लेंस के लिए मैग्निफिकेशन।
ठीक है, आईपीस के लिए मैग्निफिकेशन हो जाएगा। और ए डैश बी डैश क्या है, ऑब्जेक्टिव लेंस का इमेज है, और ए बी क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो ये ऑब्जेक्टिव लेंस का मैग्निफिकेशन हो जाएगा। तो हम लोग क्या काम कर रहे हैं, जो आईपीस लेंस है उसका मैग्निफिकेशन को एम ई से डिनोट कर लेते हैं और ऑब्जेक्टिव लेंस का जो मैग्निफिकेशन है उसको हम लोग एम नॉट से यानी एम ओ से रिप्रेजेंट कर लेते हैं, एम ओ। यानी आपका इसका मतलब हो गया जो टोटल मैग्निफिकेशन होगा compound microscope का वो ऑब्जेक्टिव लेंस का जो मैग्निफिकेशन होगा और कंपाउंड लेंस का जो मैग्निफिकेशन होगा उसके प्रोडक्ट के बराबर होगा। इसका मतलब ये है यदि आपका ऑब्जेक्टिव लेंस किसी ऑब्जेक्ट को दोगुना मैग्नीफाई करता है और आपका आईपीस लेंस जो है उस इमेज को फिर तीन गुना मैग्नीफाई करता है, तो अब आपका जो फाइनल इमेज बनेगा वो ऑब्जेक्ट से दो तिया छः गुना मैग्नीफाई हो जाएगा। यही इससे हमें पता चलता है। यदि हम लोग अब इसका वैल्यू लिखें, एम का वैल्यू क्या होगा, एम ई का वैल्यू क्या होगा, तो एम ई यहाँ पे हम लोग थोड़ा यहाँ पे हम लोग गौर करें तो एक चीज़ हम लोग देखेंगे। यहाँ पे देखिए ध्यान से, जो आपका A double dash B double dash है, sorry A dash B dash जो आपका है, ए डैश बी डैश, और जो आपका ए डैश बी डैश और इधर आपका लेके चल रहे हैं ए बी, इस दोनों ट्रायंगल में आप देखिए ये आपका जो एंगल है, ठीक है, ये दोनों एंगल आपका बराबर होगा। और यदि तो ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएगा, सिमिलर ट्रायंगल होगा, और सिमिलर ट्रायंगल है तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, जो एम ई है उसको हम लोग यहाँ से आप मान लिए ऑब्जेक्ट का जो आपका जो ऑब्जेक्टिव लेंस से जो ऑब्जेक्ट है वो यूनिट डिस्टेंस पे है, और आपका जो ऑब्जेक्टिव लेंस और जो आपका इमेज बना था A dash B dash objective lens का, उसका डिस्टेंस हम we not लिए हैं, तो एम ई क्या हो जाएगा, we not बट्टा you, you not हो जाएगा। और हम लोग जानते हैं जो एम नॉट का वैल्यू यानी ऑब्जेक्टिव लेंस का जो मैग्निफिकेशन होगा उसका फॉर्मूला पहले हम लोग पढ़ चुके हैं, one plus D upon F E, ठीक है, तो ये फॉर्मूला हम लोग पुट कर देंगे। सॉरी यहाँ एक, एक सेकंड, सॉरी, ये जो आपका है ये एम ई, सॉरी ये जो है one plus D upon F E लिखे हैं वो आईपीस लेंस का जो मैग्निफिकेशन है उसके लिए फॉर्मूला लिखे हैं, क्योंकि पीछे हम लोग जब देखे थे सिंपल माइक्रोस्कोप तो उसका जो मैग्निफिकेशन का जो फॉर्मूला आया था one plus D upon F, तो यहाँ पे one plus D upon F ही जो है आपका आईपीस लेंस का मैग्निफिकेशन है, और जो आपका ऑब्जेक्टिव लेंस का जो मैग्निफिकेशन है वो V naught upon U naught के बराबर है, ठीक है। यानी ए डैश बी डैश बट्टा ए बी के, ए डैश बी डैश बट्टा ए बी जो है उसको हम लोग V naught upon U naught लिख सकते हैं। क्योंकि ए डैश बी डैश बट्टा ए बी क्या है आपका ऑब्जेक्टिव लेंस का मैग्निफिकेशन है। और आप देखिए ये ट्रायंगल जो है आपका, ये ट्रायंगल दोनों ट्रायंगल आपका यदि सिमिलर है, जो येलो कलर से हम लोग दिखाए हैं, दोनों ट्रायंगल यदि सिमिलर होगा यहाँ पे, तो आपका जो आपका ए डैश बी डैश बट्टा ए बी जो है वो आपका वी नॉट बट्टा you not के बराबर हो जाएगा। और एम ई का फॉर्मूला हम लोग सिंपल माइक्रोस्कोप से देखें जानते हैं, तो इसको हम प्रूव नहीं करेंगे, डायरेक्ट वैल्यू हम लोग पुट कर दिए। तो इस तरह से हम लोग को टोटल मैग्निफिकेशन इतना आ जाता है, वी नॉट बट्टा U naught into one plus D upon F E, ठीक है। लेकिन हम लोग देखें तो इमेज जो हमारा बना है वो क्या है, इन्वर्टेड इमेज है, तो भाई माइनस लगाना पड़ेगा, इसलिए हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे माइनस लगा देंगे। तो आप लोग उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। Thank you. यदि आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगा please like and subscribe my YouTube channel Polytechnic Guru.